Hello friends, welcome to my channel step by step gardening. Friends, आज मैं आप लोगों से अपने गार्डन में जो curryleaves लगा है, जिसे meethaneem भी बोलते हैं, उसकी वीडियो शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही हेल्दी प्लांट हो गया है मेरा और इसमें देखिए कितने खूबसूरत flowers खिल रहे हैं। तो एक तरह से ये शो प्लांट का भी काम करता है, इसमें फूल खिलते हैं तो ये floweringplant भी है और ये हमारे किचन में यूज़फुल भी होता है। इसकी जो लीव्स होती है हमारे किचन में यूज़ होती है, इसे हम लोग करी में भी डालते हैं और जो इडली सांभर बनाते हैं, सांभर में भी इसका तड़का दिया जाता है तो उसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। और आप नॉर्मल जो दाल वगैरह बनाते हैं किचन में, उसमें भी इसका तड़का देते हैं, फ्राई करते हैं उसको इसकी लीव्स से, तो उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। साथ में ये हेल्दी भी होता है। ये ग्रीन लीव्स होती है फ्रेंड, और अगर इसे हम अपने खाने में यूज़ करते हैं तो ये हमारे हेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल है। तो इस तरह से इसके बहुत सारे यूज़ हो गए। तो आपको भी अपने गार्डन में curryleaves यानी कि meethaneem को ऐड करना चाहिए। देखिए मेरा जो प्लांट है वो छोटे से डी आई वाई पॉट में लगा है, बहुत ही छोटा सा डी आई वाई पॉट है, इसमें मैंने लगा दिया था और प्लांट की ग्रोथ हो रही है। और अभी प्लांट को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ फ्रेंड, जब विंटर सीजन में डॉर्मेंसी पीरियड था तो इसकी सारी की सारी लीव्स गिर गई थी, एक सिंगल लीफ भी नहीं बची थी। लेकिन अब देखिए इसमें अच्छी सी ग्रोथ हो गई है, बहुत सारी लीव्स बन गई है। यहाँ पर दो ब्रांचेज हैं, साथ में देखिए यहाँ पर भी एक ब्रांच बन के आया है, उस पर भी छोटा सा फ्लावर का बंच बना हुआ है और ऊपर बिग साइज के फोर बंचेस बने हैं। तो, तो जैसे ही समर स्टार्ट हुआ है प्लांट ने ग्रोथ स्टार्ट कर दी है और इसमें नई नई लीव्स आती जा रही हैं। मार्च अप्रैल में curryleaves में फ्लावरिंग होती है, इस तरह से इसके वाइट कलर के बंचेज में फूल खिलते हैं, तो ये तो खूबसूरत लगते ही हैं। लास्ट ईयर भी इसमें फ्लावरिंग हुई थी, इस साल भी हुई है। तो मार्च अप्रैल का जो टाइम होता है ना, उसमें curryleaves इस तरह से फ्लावरिंग करते हैं और उसके बाद जब ये फ्लावर स्पेंड हो जाएंगे कुछ टाइम के बाद, तब इसमें ग्रोथ होगी और पूरे समर इसमें न्यू न्यू लीव्स बन के आती रहेगी। तो इस तरह का प्लांट अगर आपके गार्डन में लगा हुआ है, जब भी, भी आपके किचन में इसकी ज़रूरत है, आप इसका फ्रेश लीव्स लेके अपने किचन के खाने में यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा है, मुझे तो बहुत पसंद है ये कि इस तरह की लीव्स अपने खाने में भी डालो तो इससे हेल्थ के लिए भी फ़ायदे हैं और आ, हमारे गार्डन की खूबसूरती भी बढ़ती है। तो मैंने इसी पर्पज़ से इसे लगाया है। तो इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपने अपने गार्डन में curryleaves को ऐड नहीं किया है तो ज़रूर ऐड करें। चलिए मैं इसकी केयर की बात कर लेती हूँ कि अगर आप अपने गार्डन में curryleaves को ऐड करते हैं तो उसकी जो ज़रूरतें हैं, इसकी जो नीड्स है, कैसे पूरा करना है, किस तरह से इसकी केयर करनी है। तो सबसे पहले मैं बताऊं, अगर आप इसकी जो पौध है कहीं से भी लाते हैं, मुझे तो ये कहीं मिल गया था, इसका पौध अपने आप से ग्रो हुआ था तो मैं लेके आ गई थी, तो मैंने इसे नर्सरी से परचेज़ नहीं किया है। तो आप चाहें तो नर्सरी से परचेज़ कर लीजिए या आउटसाइड कहीं आपको ये मिल जाता है तो ला के लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इसकी पौध ला के रिपोर्ट कर दिया था और मेरा पॉट बहुत छोटा है फ्रेंड, अगर आप इसे आठ से दस इंच के पॉट में लगाते हैं तो प्लांट और भी तेज़ी से ग्रोथ करेगा। मेरे पास जब मैं ये प्लांट लेके आई थी तो मेरे पास पॉट खाली नहीं था, तो छोटा सा डीआईवाई कंटेनर है, इसी में मैंने लगा दिया था, तभी भी प्लांट की ग्रोथ आप देखिए अच्छी हो रही है। तो इस तरह से आठ या दस इंच का पॉट लीजिए, उसमें curryleaves को लगाइए। SoilMixture में बता दूँ आपको, वेल ड्रेन सॉइल तैयार करेंगे तो प्लांट अच्छे से ग्रोथ करेगा, क्योंकि विंटर सीजन में ये डॉर्मेंसी में होता है, समर ये इसका ग्रोइंग सीजन है, तो इसलिए वेल ड्रेन सॉइल रहेगी तो प्लांट में कभी किसी तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं होगी। तो आप जब भी, भी इसका प्लांट रिपोर्ट करें, उसमें एक हिस्सा गार्डन सॉइल ले लीजिए, एक हिस्सा रिवर सैंड ले लीजिए और उसमें Compost भी ऐड करना है। देखिए आपको मेरी सॉइल में Compost दिख रहा है, काउडंग Compost ऐड किया है, तभी प्लांट में इतनी अच्छी ग्रीनरी आ रही है। तो ये SoilMixture लेके आपको प्लांट रिपोर्ट कर देना है। उसके बाद Sunlight की बात करें तो Sunlight भी इसे अच्छी चाहिए फ्रेंड। फुल डे की Sunlight में तो नहीं रख सकते प्लांट, अगर ग्राउंड पे लगा हुआ है तब तो आप उसे फुल डे की Sunlight में रख सकते हैं, लेकिन जब हम पॉट में लगाते हैं तो उसे फिर Sunlight कम देनी पड़ती है। तो मैं इसे तीन से चार घंटे की Sunlight देती हूँ मॉर्निंग या इवनिंग की, तो प्लांट बहुत अच्छे से ग्रीनरी भी दे रहा है और ग्रोथ भी कर रहा है। फुल डे की Sunlight में रखने से क्या होता है, ऊपर तो प्लांट ग्रोथ करता जाएगा और नीचे जो ओल्ड लीव्स होंगी ना वो येलो होके गिरती जाएंगी, क्योंकि समर की धूप बहुत तेज़ होती है। इसीलिए आप इसको मॉर्निंग या इवनिंग की तीन से चार घंटे की धूप में रखिए, बहुत अच्छी ग्रीनरी देगा और ग्रोथ भी होगी। इससे कम लाइट में ना रखें, लो लाइट में रहेगा तो प्लांट ग्रोथ नहीं करेगा। उसके बाद Waterning की बात करें तो Waterning भी इसको चाहिए फ्रेंड, क्योंकि जब समर सीजन में प्लांट ग्रोथ कर रहा है, समर में तो वैसे इतनी तेज़ धूप होती है, तो तीन चार घंटे की धूप में रखेंगे तो सॉइल बार बार ड्राई होगी, तो इसलिए सॉइल को ड्राई नहीं करना है, इसमें हल्की सी नमी बना के रखनी है। एक बार मॉर्निंग में Waterning कर दीजिए, और अगर आपको शाम तक लगता है कि सॉइल ड्राई हो गई है धूप तेज़ होने की वजह से, तो आप इवनिंग में भी एक बार Waterning कर सकते हैं। तो सॉइल को चेक करके ही Waterning करनी है, ज़रूरत है तो एक ही बार कीजिए, और अगर लगता है आपको कि दो बार की ज़रूरत है तो आप इसमें मॉर्निंग और इवनिंग दो बार Waterning कर सकते हैं, तो प्लांट अच्छी सी ग्रोथ करेगा। तो ये हो गई Waterning. Compost की बात करें तो जब ये डॉर्मेंसी से बाहर आता है तो जनवरी के महीने में आप इसमें अच्छा सा Compost ऐड कर दीजिए, सॉइल की गुड़ाई कर दीजिए और Waterning करते रहिए। अगर Compost अच्छे से ऐड करेंगे प्लांट में तभी प्लांट में ग्रीनरी बनी रहेगी, नई नई ब्रांचेस बन के आएगी। देखिए इसमें नई नई ब्रांचेस बनती जा रही हैं और मैं आपको पास से दिखाऊं, हर एक लीव्स के पास से भी नई नई ब्रांच बन रही, मतलब अब ये इस समर में बहुत बुशी लुक बना लेगा एक छोटे से पॉट में होने के बावजूद। तो इस तरह से आपको Compost ऐड करना है। आप काउडंग Compost, वर्मी Compost या लीफ मुल कोई से भी खाद जो आप अपने गार्डन के अदर प्लांट में यूज़ करते हैं वो इसमें ऐड कर देना है, जितना बड़ा पॉट है उसके अकॉर्डिंग। तो आपको एक बार जनवरी में ऐड कर दीजिए और उसके बाद मई जून में दोबारा से इसमें थोड़ा Compost ऐड कर देंगे ना तो प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा। सिक्स मंथ का टाइम होता है इसका ग्रोथ का। सिक्स मंथ में आप इसके दो बार फर्टिलाइज़ कर दीजिए, Compost ऐड कर दीजिए। तो ये हो गया इसका Compost. उसके बाद अगर आपको अपने प्लांट पे कभी पेस्ट का अटैक दिखता है, ब्लैक कलर के छोटे छोटे एफिड्स लग जाते हैं, तो आप इस पर <clears throat> नीम ऑयल का स्प्रे कर देंगे फ्रेंड, तो जो भी पेस्ट लगे हैं वो रिमूव हो जाएंगे। अब मैं इसके propagation की बात करूं तो आप इसे कटिंग से भी ट्राई कर सकते हैं। जब रेनी सीज़न स्टार्ट होता है तो आप इसकी कटिंग लगाएंगे तो कटिंग से भी ये ग्रो हो जाएगा। और वैसे नर्सरी में इनके प्लांट बहुत कम प्राइस पे अवेलेबल होते हैं, तो आप नर्सरी से भी परचेज़ कर सकते हैं। तो ये प्लांट कटिंग से भी ग्रो हो जाता है और आप नर्सरी से भी परचेज़ कर सकते हैं। तो ये हो गई इसकी कंप्लीट केयर। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और channel को SCRIBE करके मुझसे जुड़े रहिए। डेली मेरे channel पर अलग-अलग टॉपिक पर informative वीडियो अपलोड होती रहती है, जिसे देखकर आपकी gardening स्किल इम्प्रूव होगी। मुझे यकीन है आप लोग मेरे channel पर यूं ही बने रहेंगे और वीडियो देखकर अपनी gardening स्किल को इम्प्रूव करते रहेंगे। जल्दी किसी नए टॉपिक पे आप लोगों से मुलाकात करती हूँ। तब तक अपना और अपने गार्डन के सभी प्लांट का ख्याल रखिए। Bye friends, happy gardening.